Good morning all of you और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दिन भर की रोटी डेली डिवोशन में, परमेश्वर के प्रेजेंस में, प्रभु यीशु मसीह के नाम में। इन दिनों हम परमेश्वर के सिद्धांतों को सीख रहे हैं, नियमों को सीख रहे हैं और आज परमेश्वर के वचन से लूका रचित सुसमाचार 16 अध्याय में 10 पद में हम देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, जो थोड़े में विश्वास योग्य रहेगा उसको बहुत दिया जाएगा। If you are faithful in little you will get more. This is the principle of the word of God. यह परमेश्वर के वचन का नियम है, ये एक सिद्धांत है जिसको आज परमेश्वर मुझे और आपको और हम सबको और हर विश्वासी को सिखाना चाहता है। परमेश्वर हमें थोड़ा देकर देखता है कि क्या हम उस थोड़े में विश्वास योग्य हैं। यदि हम विश्वास योग्य हैं तो परमेश्वर हमें और देता है और फिर परमेश्वर हमें और देता है। और जैसे जैसे हम ईमानदार रहते हैं, विश्वास योग्य रहते हैं, वफादार रहते हैं, परमेश्वर हमें और देता है, और देता है, और देता है। असीमित आशीषों को देने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। मैं ये नहीं कह रहा कि परमेश्वर थोड़ा देता है, मैं ये कहना चाहता हूं कि परमेश्वर हमको देखता है कि क्या हम थोड़े में विश्वास योग्य हैं या नहीं। परमेश्वर कभी भी किसी चीज को वेस्ट नहीं करता, परमेश्वर जानता है। लिखा है जब जब हम मरकुस रचित सुसमाचार दूसरा अध्याय 22 पद में देखते हैं कि नए दाखरस को हमेशा नई मशकों में उंडेला जाता है। परमेश्वर जानता है कि नया अभिषेक, ये नई सामर्थ्य जो है वो मुझे नई मशकों में डालनी है। नया अभिषेक, नई सामर्थ, नया दाखरस नई मशकों में उंडेला जाता है, क्योंकि परमेश्वर जानता है कि यदि नए दाखरस को पुरानी मशकों में उंडेला जाएगा तो दाखरस और मशकें जो है दोनों बेकार हो जाएंगी। वो दाखरस मशकों को फाड़ देगा, वो दाखरस बिखर जाएगा, वो खराब हो जाएगा। परमेश्वर अपने अभिषेक का आदर चाहता है, अपने अपनी अनॉइंटिंग का आदर चाहता है। हमें थोड़े में विश्वास योग्य रहना है। परमेश्वर हमें हर कदम पर बढ़ाता है, परमेश्वर हमें हर कदम पर आगे लेकर जाता है। यदि आप एक आत्मिक व्यक्ति हैं और आपने अपने आत्मिक जीवन को अनुभव किया है तो आपने देखा होगा जो आशीषें आपके पास पहले थी अब वो उनसे बेहतर आशीषें होती जा रही हैं, होती जा रही हैं और होती जा रही हैं। पहले अगर छोटा मकान था आज बड़ा मकान है। पहले अगर छोटी गाड़ी थी तो आज बड़ी गाड़ी है। पहले अगर कम गोल्ड था तो आज ज्यादा गोल्ड है। पहले अगर कम बैंक बैलेंस था तो आज ज्यादा बैंक बैलेंस है। पहले अगर आप लोकल कंबल ओढ़ते थे तो आज सिग्नेचर का कंबल ओढ़ते हैं। मैं आपको क्या बताना चाहता हूं, मैं आपको इन सब भौतिक आशीषों से उदाहरण देकर इस बात को समझाना चाहता हूं कि जब हम थोड़े में विश्वास योग्य रहते हैं, प्रभु हमें बढ़ाता रहता है, प्रभु हमारे बाउंड्रीज को बढ़ाता रहता है, हमारी सीमाओं को बढ़ाता रहता है, प्रभु हमें आगे बढ़ाता रहता है। Next to next to next level to level to level to level परमेश्वर हमको लेकर जाता है, हमको उठाता है। हालेलुया।
मैं आपको जब हमने सीखा था, बताना चाहता हूं अभिषेक के बारे में, तो विश्वासी का अभिषेक, याजक का अभिषेक, राजा का अभिषेक, हम मैंने आपको सिखाया था और इस बात को बताया था कि जब तक हम विश्वासी के अभिषेक में पास नहीं होंगे तब तक हम याजक के अभिषेक वाले स्तर पर नहीं पहुंच पाएंगे, और जब तक हम याजक के अभिषेक वाले स्तर में पास नहीं होंगे तब तक हम राज्य अभिषेक वाले स्तर पर नहीं पहुंच पाएंगे। हर हर सीढ़ी को हमको पार करना है, हमको मेहनत करनी है, प्रभु में परिश्रम करना है, समर्पण करना है, प्रभु के सामने आज्ञाकारिता में जीवन हमको बिताना है ताकि परमेश्वर हमको नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाए। परमेश्वर ले जाना चाहता है, लेकिन हम अपनी आलस के कारण, अपनी अनाज्ञाकारिता के कारण, अपने अधूरे समर्पण के कारण हम नहीं जा पाते हैं। हमें अपने आप को प्रभु के हाथों में सौंपने की जरूरत है। विश्वासी के अभिषेक के स्तर को हम पार करेंगे तभी हम याजक के अभिषेक के स्तर पर पहुंच पाएंगे। याजकी अभिषेक से जब हम याजक के अभिषेक के स्तर में हम वफादार रहेंगे तब हम राज्य अभिषेक के स्तर पर पहुंच पाएंगे। मेरे प्रियो, परमेश्वर हमको बढ़ाना चाहता है, हमें थोड़े में वफादार रहने की जरूरत है। प्रभु कहता है जो थोड़ा बोता है वो थोड़ा काटता है, तो जो ज्यादा बोता है वो ज्यादा काटता है। आमीन, हालेलुया। हमें परमेश्वर के लिए ज्यादा बोना है, ज्यादा प्रार्थनाओं को बोना है, ज्यादा भलाइयों को बोना है, ज्यादा दूसरों के लिए प्रार्थना करने को बोना है, ज्यादा दूसरों की मदद करने को बोना है, ज्यादा वफादारी, ज्यादा ईमानदारी, ज्यादा मेहनत, ज्यादा गीत, ज्यादा वचन का मनन, ये ज्यादा आत्माओं को जीतना, ज्यादा सुसमाचार सुनाना, ज्यादा मेहनत प्रभु के लिए करना। जो जितना ज्यादा बोएगा प्रभु के लिए वो उतना ज्यादा काटेगा मेरे प्रियो। हालेलुया। परमेश्वर आप सबको इस वचन के द्वारा बहुत आयत के साथ आशीष दे। तो आज के इस डेली डिवोशन में यही प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि किस प्रकार, किस प्रकार परमेश्वर हमको आगे बढ़ाता है। यदि हम अगले स्तर पर जाना चाहते हैं तो हमें, हमें जहां पर हम हैं वहां परमेश्वर हमसे क्या उम्मीद कर रहा है। यदि हम अगले स्तर पर जाना चाहते हैं तो जहां पर हम हैं वहां पर परमेश्वर हमसे क्या उम्मीद कर रहा है, क्योंकि जब हम उस उम्मीद को पूरा करेंगे तभी हम आगे अगले स्तर पर जा पाएंगे। तो जरूर कमेंट कर कर यूट्यूब पर इस वीडियो के नीचे आप अपने आंसर को दें। परमेश्वर आप सबको बहुत आयत के साथ आशीष दे। God bless you.